Hello friends, welcome to my YouTube channel. अगर आप चैनल में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस करें।
Hello friends, IGNOU July session admission start हो चुका है। आज इस वीडियो में मैं आपको उससे रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लेना। अब आप अपने स्क्रीन में सारा इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप इस वीडियो को एंड तक देखना। यहाँ आप देख सकते हो ये है एडमिशन पोर्टल का वेबसाइट, जहाँ आपको शो हो रहा है welcome to admission portal july 2020 और इसका last date 31 जुलाई 2020 है। तो इसका डेट में चेंजेस हर बार देखने को मिलता है, ये डेट फर्दर एक्सटेंड हो जाता है हर बार। इस बार भी ये डेट एक्सटेंड हो जाएगा और आप, आप नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन देख सकते हो इस एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड। आपके स्क्रीन में ये रहा। फ्रेंड्स, वैसे तो मैं अपने चैनल में स्पेशल वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा इस फॉर्म को किस तरह से फिलअप करना है, लेकिन अभी मैं आपको कुछ प्रोसेस बताना चाहता हूं। सबसे पहले आपको एडमिशन पोर्टल में जाना पड़ता है, वहां रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। उसके बाद आपके फ़ोन में आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलता है, उससे आपको री लॉगिन करना पड़ता है, फिर एडमिशन फॉर्म फिलअप करना पड़ता है। उसके बाद वहाँ आपको फ़ोटो, सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं। फिर आपको डिक्लेरेशन बॉक्स में टिक करना पड़ता है और आप प्रीव्यू देख सकते हो जिसमें आपका सारा डिटेल्स दिखता है। उसके बाद आपको लास्ट में पेमेंट करना पड़ता है, फिर आपको पेमेंट का कंफर्मेशन मैसेज मिलता है, उसे आपको प्रिंट आउट करना रहता है और उसे फ्यूचर रेफरेंस की तरह अपने पास रखना पड़ता है। अब आप देख सकते हो क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने पड़ते हैं। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको एडमिशन के वक्त चाहिए रहता है, जिसमें आपको सबसे पहला photograph, signature, age proof, educational qualification का सारा डॉक्यूमेंट्स, मतलब आप अगर बीए के लिए एडमिशन ले रहे हो तो एटलीस्ट आपके पास ट्वेल्थ तक का डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अगर आप मास्टर्स डिग्री के लिए एडमिशन लेना चाहते हो तो आपके पास बैचलर डिग्री तक का एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो उसे अपलोड करना पड़ता है। कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर कोई S C, S T, O B C candidate form fill up कर रहा है तो उन्हें अपलोड करना पड़ता है। उसके बाद बी पी एल सर्टिफिकेट अगर कोई बी पी एल कैटेगरी में आते हैं तो उन्हें अपलोड करना पड़ता है। अब आप फर्दर इन्फॉर्मेशन अपने स्क्रीन में देख सकते हो। फ्रेंड्स, तो अगर अभी तक आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और दिए गए इंस्टाग्राम आईडी पे आप मुझे मैसेज भी कर सकते हो। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, जिसमें आपको सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि लास्ट डेट एडमिशन फॉर्म का एक्सटेंड हर बार हो ही जाता है, जिसमें अभी thirty first July last date है, वो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त तक हो जाता है। तो इस बार आप उम्मीद कर सकते हो कि इग्नू फिर फिफ्टींथ ऑफ अगस्त तक इस डेट को एक्सटेंड करेगा, क्योंकि अभी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ और सी बी एस ई के ट्वेल्थ बोर्ड अभी तक एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवा पाए हैं लॉकडाउन की वजह से।
और अभी स्टूडेंट्स के पास प्रीवियस डिग्री सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है, जिस वजह से वो इस फॉर्म को अभी फिलअप नहीं कर सकते हैं। तो आप उम्मीद कर सकते हो कि ये इस बार भी IGNOU की तरफ से डेट को एक्सटेंड किया जाएगा, जिससे कि स्टूडेंट्स को कोई परेशानी ना हो। मैं बहुत ही जल्द अपने चैनल में एक सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगा, जिसमें आपको बताऊंगा इस फॉर्म को किस तरह से फिलअप करना है और सब्जेक्ट किस तरह से आपको सेलेक्ट करना है। आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लें, जिससे कि आपको IGNOU से related updates time to time मिलते रहेंगे। अगर अभी भी आपको कुछ प्रॉब्लम हो, आप मुझे कमेंट कर सकते हो और दिए गए इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल प्रेस करें। Thank you very much.
Thanks for watching video. Please subscribe and press notification bell for further updates.